वर्ग अष्टम संस्कृत कक्षा में प्रश्नोत्तर प्रकरण में चतुर्थ पाठ। चतुर्थ पाठ तीन पाठ तक मैंने लिखा दिया था। पाठ का नाम है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी। क्वेश्चन संख्या एक में मौखिक क्वेश्चन है। दूसरा में भी पठुत, पठत एवं लिखत पढ़िए और लिखिए, लेकिन लिखतम क्वेश्चन नंबर थ्री से है। पहला क्वेश्चन है, एक पदेन उत्तरत, महात्मा गांधीना पितुः नाम किम आसीत? महात्मा गांधी के पिता का नाम क्या था? करमचंद्र गांधी। महात्मा गांधी के पिता का नाम करमचंद गांधी आसीत। एक पद में है, इसलिए एक पद में आंसर देना होगा। दूसरा क्वेश्चन है, महात्मा गांधीना मातुः नाम किम आसीत? पुतली बाई। महात्मा गांधी के मां का नाम क्या था? तो पुतली बाई। उसके आगे महात्मा गांधी ने भार्याया किम नाम आसीत? महात्मा गांधी की पत्नी का क्या नाम था? कस्तूरबा गांधी। कस्तूरबा गांधी। कस्तूरबा। एक पद में देना है। भारत देश कदा स्वतंत्र हुआ? भारत देश कब स्वतंत्र हुआ? उन्नीस सौ सैतालीस वर्षे। गांधी जयंती कदा भवती? गांधी जयंती कब होता है? अक्टूबर मासे। अक्टूबर मासे। क्वेश्चन संख्या चार में पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। क्वेश्चन संख्या चार में पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है कि महात्मा गांधीना संपूर्ण नाम किम आसीत? महात्मा गांधीना संपूर्ण नाम किम आसीत? महात्मा गांधीना महात्मा गांधीना संपूर्ण नाम मोहनदास करमचंद गांधी आसीत। मोहनदास करमचंद गांधी आसीत। उनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। गांधी गांधीना जन्म कुत्र अभवत्? गांधी का जन्म कहाँ हुआ? गांधीना जन्म गुजरात राज्यस्य गुजरात राज्यस्य पोरबंदर नामके नामके नगरे अभवत्। नगरे अभवत्। बाल्यकाले मोहनदास मोहनदास गांधी कौ नाटको अपश्यतम। बालक बाल्यकाल में बाल्यकाले बाल्यकाले मोहनदास गांधी मोहनदास गांधी श्रवण पितृभक्तः श्रवण पितृभक्तः हरिश सत्य हरिश्चंद्रः हरिश्चंद्रः च द्वौ नाटकौ अपश्यत्। बचपन में मोहनदास ने श्रवण पितृभक्त सत्य हरिश्चंद्र दो नाटक को उन्होंने देखा, दो नाटक को देखा। गांधीना कया अवधारणा सर्वोपरि मन्यते। गांधीना कया अवधारणा सर्वोपरि मन्यते। गांधी की कौन सी अवधारणा सबसे ऊपर माना जाता है?